Dear students, welcome on your youtube channel Nav chetna secondary school jigsana tal. तो चलिए बात करते हैं एग्जाम्पल Direct से Indirect बनाने की। और एग्जाम्पल पहले आपको मैंने बताए थे और वो कंजक्शन दैट से जोड़ने के बताए थे, लेकिन सैड के बाद में टू नहीं थे उसमें, सैड के बाद में क्या नहीं था, तो आज हम इसके बारे में थोड़ा सीखेंगे। तो चलिए, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, आरएस को देखना है, यानी Direct से Indirect बनाते समय हमें क्या करना है, सबसे पहले आरएस को देखना है। तो आरएस साधारण वाक्य में है या फिर प्रश्नवाचक में है। तो आरएस क्या है, साधारण वाक्य में। तो क्या करेंगे, रवि सैड को, यानी सैड के बाद में कोई कर्म हो तो, और आरएस का वाक्य साधारण हो तो सैड को टोल्ड में बदल देंगे, टोल्ड, टू को हटा देंगे, टू को क्या कर देंगे, हटा देंगे, और रवीना हो गया। एक नंबर यहां पर अपना सिद्ध हो गया, यानी रवि टोल्ड रवीना। आरएस का वाक्य क्या है, साधारण है, तो सेड को किसमें बदल दिया, टोल्ड में बदल दिया, और टू को हटा दिया। अब कंजक्शन नंबर दो, कंजक्शन साधारण वाक्य है तो दैट से कर देंगे, दैट। अब बात रही प्रोनाउन की, तीन नंबर बात आएगी प्रोनाउन की। तो प्रोनाउन इसमें सेकंड प्रोनाउन है, तो सेकंड प्रोनाउन यानी दूसरा पुरुष हमेशा ही आरवी के क्रम के अनुसार चेंज होगा। किसके अनुसार चेंज होगा, आरवी के दूसरा पर्सन आरवी के क्रम के अनुसार। तो क्रम इसमें रवीना है, तो यहां से पहली फॉर्म उठ रही है, यू की पहली फॉर्म यू, यू और दूसरी और यू तीसरी, तो यहां पर यू है कर्ता के रूप में ये, अगर कर्ता के रूप में यू आता है तो उसकी फॉर्म क्या होती है, पहली, और अगर कर्ता के रूप में नया के क्रम के रूप में अगर यू आता है तो उसकी फॉर्म होती है तीसरी। तो आप शायद समझ गए होंगे। तो देखिए यहां पर क्या है, दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न क्रम के अनुसार, आरवी के क्रम के अनुसार, तो क्रम यहां पर रवीना है, तो रवीना क्या है, गर्ल्स है, तो इसलिए गर्ल है तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, इसका प्रोनाउन आएगा सी, स्त्रीलिंग है ना, स्त्रीलिंग के लिए प्रोनाउन क्या आएगा, सी। ये हो गई तीन नंबर बात। अब बात करेंगे टेंस की। अगर आरवी सेड में हो तो टेंस प्रेजेंट टेंस में तो किसमें बदल जाएगा, पास्ट टेंस में। तो सी डू नॉट है तो क्या हो जाएगा, डिड नॉट टच। अब देखो यूअर बैग यू और यूवर, यह भी क्या है, दूसरा पर्सन है, लेकिन फॉर्म कौन सी है, दूसरी है। तो दूसरा पर्सन भी आरवी के क्रम के अनुसार बदलेंगे। दूसरे पर्सन को भी क्या है, आरवी के क्रम के अनुसार। तो यहां पर रवीना है, तो यहां से कौन सी फॉर्म उठ रही है, दूसरी फॉर्म यू यूवर, यानी दूसरी फॉर्म उठ रही है। तो दूसरी फॉर्म उठ रही है, तो इस रवीना के भी यहां पर क्या आएगी, दूसरी फॉर्म। सी पहली होती है, हर दूसरी, हर बैग। ये अपना क्या हो गया, Direct से indirect. पिछले वीडियो में हमने केवल सेड के बारे में सीखा, सेड के बारे में कोई क्रम नहीं था। अब हमने क्या किया है, सेड के बारे में, सेड के बाद में क्या है, क्रम है, इसलिए हमने सेड को क्या कर दिया है, टोल्ड में बदल दिया और टू को हटा दिया है। और आर एस साधारण वाक्य में तो आर एस कंजक्शन को दैट से प्रयोग कर दिया। और यहां पर क्या है, दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न हमेशा आरवी के क्रम के अनुसार, तो क्रम रवीना है, तो यहां पर इसकी पहली फॉर्म यू है, तो इसकी पहली फॉर्म यहां आएगी, तो रवीना की पहली फॉर्म होती है सी, सी और पास्ट, पास्ट टेंस है, प्रेजेंट टेंस है, और ये आरवी सेड में, तो प्रेजेंट टेंस है वो किसमें बदल जाएगा, प्रेजेंट सिंपल टेंस है, यानी पास्ट सिंपल टेंस में। और वाक्य क्या है, निगेटिव है तो निगेटिव ये हो जाएगा, तो she did not touch her bag. चलिए अगला देखिए, पहले मैंने आपको बताया था कि Direct से indirect बनाने में सबसे पहले हमें क्या करना है, आर वी आर एस को देखना है। तो यहां पर क्या है, साधारण वाक्य में, साधारण में है तो you said को क्या कर देंगे, टोल्ड, टू को हटा देंगे, मी, साधारण वाक्य है तो दैट कंजक्शन हो जाएगा दैट। अब ये क्या गया, प्रथम प्रोनाउन, प्रथम प्रोनाउन को हम आर वी के कर्ता के अनुसार चेंज करेंगे। किसके अनुसार चेंज करेंगे, दूसरा प्रश्न तो क्रम के अनुसार, और प्रथम पुरुष हो तो आई माई मी वी और अस ये हो तो कर्ता के अनुसार। तो यहां पर क्या है, पहली फॉर्म उठती है तो इसी की पहली फॉर्म यू ही होती है, तो यहां पर क्या आएगा, यू। अब देखिए tense past simple tense second form है, वी गो वेंट, वेंट कौन सी है, सेकंड फॉर्म, तो second form past simple tense में आती है, तो पास्ट परफेक्ट हो जाएगा। You had gone to school, और ये पांचवा नियम आ गया। कौन सा नियम आ गया, नजदीक की चीज है वो दूर दिखानी है, तो यस्टरडे देगा क्या हो जाएगा, द प्रीवियस डे। ये अपना क्या हो गया, Direct से indirect हो गया। चलिए अगला देखिए, the teacher said, the teacher said I shall not teach. यहां पर एक नियम और आ गया, देखना, अगर आरएस में वाक्य समाप्त हो जाता हो और वाक्य कोमा दी हुई और कोमा के बाद में कोई नाउन स्मॉल लेटर में हो, यानी आरएस के वाक्य में कोमा दी हो, कोमा के बाद कोई नाउन और वो स्मॉल लेटर में हो, तो कहने का मतलब क्या है, यह नाउन आरवी में दे लगाकर, इस नाउन को, इस नाउन से पहले हम दे लगाकर आरवी में बिठाएँगे। देखिए समझ में आ गई होगी। यदि आरएस में वाक्य के अंत में कोमा लगाई हो और कोमा के बाद कोई भी नाउन कैपिटल, स्मॉल लेटर में हो तो उसको हम आरवी, आरएस में से हटाकर आरवी में लाएँगे और इससे पहले, इस संज्ञा से पहले हम क्या करेंगे, दे बिठाएँगे। तो देखिए द टीचर सेड को करेंगे टोल्ड में, साधारण वाक्य है, क्योंकि यह नाउन है वो यहां आएगी तो लगाएँगे द, द बॉयज हो गया। The teacher told the boys. ये नहीं मैं आरएस में अगर कोमा लगी हो और कोमा के बाद में कोई स्मॉल लेटर में नाउन हो तो वो आरवी में आकर बैठ जाएगी। तो हो गया the teacher told the boys. अब ये प्रथम पुरुष हो गया, तो प्रथम पुरुष किसके अनुसार, कर्ता के अनुसार, तो कर्ता है इसमें द टीचर, तो लिखेंगे फर्स्ट फॉर्म टीचर की होगी ही, और सेल और विल दिया हुआ हो तो हमें क्या करना है, वुड में करना है, वुड नॉट टच। अब देखना यहां पर यू आ गया, यू दूसरा प्रश्न है। अब इसकी फॉर्म कौन सी है यह देखनी है। यदि कर्ता के रूप में यू हो, यहां पर अगर यू होता तो इसकी फॉर्म होती फर्स्ट, और क्रम के रूप में अगर यहां यू है तो इसकी फॉर्म होगी थर्ड, यानी यू यूअर यू। तो यहां पर इसकी क्या होगी, थर्ड फॉर्म। तो ये किसके अनुसार बदलेगा, क्रम के अनुसार, यानी आरवी के क्रम के अनुसार। तो क्रम में क्या है यहां बॉयज, इधर से हमने क्या किया यहां बॉयज, तो बॉयज बहुवचन है, बहुवचन है, तो इसके लिए क्या करेंगे, यू तीसरी फॉर्म इस बहुवचन, बहुवचन के लिए दे आता है, तो दे की तीसरी फॉर्म दे, दे और देम, तो यहां क्या आएगा देम। तो प्यारे बच्चों आपके साथ समझ में आ गया होगा, एक बार दोबारा देखो। पहले तो मैंने आपको बताया था कि आरएस में कोई कैपिटल, स्मॉल लेटर में नाउन हो तो वो है, हमने आरवी में बिठा दी, लेकिन वो नाउन है वो बहुवचन में है और इससे पहले हमने दे बिठा दिया, ये, ये रूल है। अब देखना कि यहां पर ये यू है क्रम के रूप में है, तो इसकी फॉर्म क्या है, तीसरी होगी। आदमी तो ये दूसरा है, लेकिन इसकी फॉर्म कौन सी होगी, तीसरी होगी। तो ये दूसरा व्यक्ति होने के नाते हमें क्रम के अनुसार इसको बदलेंगे। क्रम बॉयज है, द बॉयज यानी बहुवचन के रूप में है, तो बहुवचन के लिए प्रोनाउन क्या आएगा, दे, देयर, देम। तो ये तीसरी फॉर्म में है, तो इसलिए इसकी भी तीसरी फॉर्म यहां आएगी, दे, देयर और देम। ये हो गया Direct से indirect. चलिए अब देखेंगे प्रश्नवाचक में। सबसे पहले हमने क्या किया, अब देखेंगे आर एस किस में है, प्रश्नवाचक में है, तो अब, अब बात बदलेगी। देखिए सी सेड को हमें प्रश्नवाचक में आर एस हो तो आस्कड में करना पड़ेगा।
हो गया, टू को हटा देंगे और हरी, क्योंकि अभी आस्कड क्यों किया, क्योंकि आर एस का वाक्य क्या है, प्रश्नवाचक वाक्य है, इसलिए हमने क्या कर दिया, सेड को आस्कड में चेंज कर दिया। अब देखिए यहां थोड़ी इतनी देर तो हम क्या कर रहे थे, दैट का प्रयोग कर रहे थे, यहां पर दैट होगा, ठीक है। अब देखिए सी सेड टू हरी हो गया, आस्कड हो गया। क्यों हो गया आस्कड, क्योंकि आर एस है वो प्रश्नवाचक में, और अब प्रश्नवाचक में आर एस हो तो कंजक्शन इफ या वेदर में करेंगे, तो कर दिया इफ। अब देखिए यहां, यहां पर मत आओ आप, एक नंबर तो ये हो गया, दो नंबर ये हो गया, तीन नंबर प्रोनाउन है, तो प्रोनाउन के पास जाओ आप, तो प्रोनाउन क्या है, दूसरा है, दूसरा प्रोनाउन क्रम के अनुसार, तो हरी के अनुसार, तो हरी की फर्स्ट फॉर्म आएगी यहां ही, हो गया, क्योंकि ये कर्ता है, कर्ता के रूप में और इसकी फर्स्ट फॉर्म है, तो ही आ गया। अब सेड में टेंस बदलेगा, इज एम आर है तो वाज में हो जाएगा, तो ही के साथ वाज आएगा, ही वाज ए स्टूडेंट। तो प्यारे बच्चों आपके शायद समझ में आ गया होगा, बहुत ही सरल बात थी, क्योंकि आर एस का वाक्य क्या है, आर एस का वाक्य प्रश्नवाचक में, प्रश्नवाचक में है तो सेड को हमने आस्कड में कर दिया और कंजक्शन को हमने इफ में जोड़ दिया, और यहां पर ये सेकंड पर्सन है तो क्रम के अनुसार हरी के अनुसार इसकी पहली फॉर्म, ये पहली फॉर्म में है तो इसकी भी पहली फॉर्म में यहां आकर बैठेगी, तो हरी की पहली फॉर्म होती है ही, और इज एम आर हो, क्यों आर वी सेड में इज एम आर हो तो क्या कर देंगे, वाज और में कर देंगे, एक वचन है ही, ही के साथ क्या जाएगा, वाज ए स्टूडेंट। चलिए अगला देखिए, देखेंगे ये भी प्रश्नवाचक में, तो ही सेड को आस्कड में कर देंगे क्योंकि आर एस का वाक्य प्रश्नवाचक में, मी और प्रश्नवाचक में तो कंजक्शन इफ में करेंगे। अब देखिए एक नंबर यहां हो गया, दो नंबर यहां हो गया, तीन नंबर प्रोनाउन जाएंगे, तो प्रोनाउन क्या है, दूसरा है, दूसरा प्रोनाउन क्रम के अनुसार, किसके अनुसार बदलेगा, क्रम के अनुसार, तो इसकी पहली फॉर्म यू है, पहली फॉर्म है तो इसकी पहली फॉर्म आएगी आई, आ गया आई। अब आई, अब देखिए फर्स्ट फॉर्म हो तो सेकंड में हो जाएगा, सेकंड फॉर्म हो जाएगी क्योंकि सेड में आर भी, तो हो जाएगा आई हेल्प्ड, हेल्प्ड सीता। एक बात ध्यान में देने की और है, अगर आर, आर एस में प्रश्नवाचक वाक्य हो तो Direct से indirect बनाते समय प्यारे बच्चों हमें उस वाक्य को साधारण वाक्य में करना जरूरी होता है। तो इस प्रकार से ये साधारण वाक्य हो गया और ये भी क्या हो गया, साधारण वाक्य हो गया, क्यों प्रेजेंट सिंपल टेंस का इंटरोगेटिव वाक्य है और आर वी सेड में, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पास्ट सिंपल टेंस का साधारण वाक्य करना होगा।
तो चलिए प्यारे बच्चों अगला देखिए, she said Mukesh I am going to your house. तो इसमें आपको एक थोड़ा अलग देखना पड़ेगा। जो पहले मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर कोमा आती है, कोमा के बाद में कोई स्मॉल लेटर में नाउन हो तो वो हमें आर एस से आर बी में लानी होगी। लेकिन यहाँ एक बात और आ गई, यानी इन्वर्टेड कोमा में अगर कोई संज्ञा हो और फिर इसके बाद कोई कोमा दी हुई हो तो वो संज्ञा आर्मी आरवी में आकर बैठेगी। देखो प्यारे बच्चों एक बार दोबारा देखो, यानी ये रिपोर्टिंग वर्ब है और ये क्या है, रिपोर्टेड स्पीच है। अगर रिपोर्टेड स्पीच में कोई नाउन दी गई हो और उसके बाद में कोमा, यानी प्रारंभ में कोई नाउन दी गई हो, कोई संज्ञा दी गई हो और उसके बाद में क्या हो, कोमा हो, तो वो आर एस से उठकर आरवी में बैठेगी। देखिए जैसे सी सेड को क्या कर देंगे, साधारण वाक्य है तो टोल्ड में बदल देंगे, सी टोल्ड, ये मुकेश, यानी इन्वर्टेड कोमा से बाहर आ जाएगा, आरवी बैठ जाएगा मुकेश। आगे समझ में, अगर आरएस में यानी इन्वर्टेड कोमा में प्रारंभ में कोई भी संज्ञा हो और उसके बाद में कोमा हो तो वो क्या है, आरएस से उठकर आरवी में बैठेगी। तो यहां हो गया सी टोल्ड मुकेश। अब ये साधारण वाक्य है तो इसको जोड़ेंगे दैट से। अब और ये प्रथम पुरुष है, प्रथम पुरुष कर्ता के अनुसार, तो यहां पर कर्ता क्या है, सी, तो इसकी पहली फॉर्म है तो इसकी भी पहली फॉर्म यहाँ आएगी सी की सी होगी फॉर्म सी। अब ये टेंस है present continuous tense, R V said में, तो क्या करेंगे, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस को पास्ट कंटिन्यूस टेंस में बदलेंगे, तो शी वाज गोइंग टू। अब देखो यूर आ गया, ये प्रोनाउन आ गया, यू यूर यू, यानी यूर है दूसरा पर्सन और इसकी फॉर्म भी दूसरी है, तो किसके अनुसार बदलेगा, आरवी के क्रम के अनुसार। तो आरवी में क्रम क्या है, मुकेश है, यहां क्या है, मुकेश है, तो मुकेश की दूसरी फॉर्म आएगी, मुकेश ही हिज, हिज हाउस। आगे समझ में कि यहां क्या है, दूसरा व्यक्ति है, उसकी फॉर्म भी दूसरी है, दूसरा हमेशा आरवी के क्रम के अनुसार बदलेगा, और आरवी यहां से जो फॉर्म उठ रही है, दूसरी फॉर्म उठ रही है, तो आरवी में मुकेश है तो उसकी दूसरी फॉर्म ही आएगी, तो ही ही जाएगी यहां आ गई हिज। चलो अगला देखिए, यहां पर क्या है, the doctor said to the patient take light food. यहां पर क्या है, ऐसे वाक्य जो वर्ब से प्रथम फॉर्म से क्रिया की फर्स्ट फॉर्म से आरंभ होते हैं तो इंपरेटिव सेंटेंस आते हैं। तो इंपरेटिव सेंटेंस आते ही हमें क्या करना पड़ेगा, आरवी को आरएस के भाव के अनुसार बदलेंगे। तो इसमें देखना होगा हमें भी टेक लाइट फूड, डॉक्टर ने पेशेंट को कहा कि हल्का खाना खाओ, तो यहां पर क्या है, हल्का खाना की एडवाइस सलाह दी है। अगर फिर भी आपके समझ में नहीं आए आरएस का भाव, अगर आरएस का भाव आपके समझ में नहीं आए तो सेड को आस्कड में भी आप कर सकते हो, लेकिन आपके समझ में आ गया तो क्या करना पड़ेगा, सेड को एडवाइस में तो लिखेंगे द Doctor advised the patient. अब आरएस अगर इंपरेटिव सेंटेंस में हो तो क्या करेंगे? टू से कंजक्शन करेंगे। किससे करेंगे? टू से। तो आपने दैट का सीख लिया और इफ या वेदर का सीख लिया और ये तीसरा कौन सा है? टू से। तो टू का कब करेंगे? जब आरएस क्रिया की प्रथम फॉर्म से आरंभ हो। तो टू के बाद सेम फर्स्ट फॉर्म आएगी, हमेशा ही आती है, तो टेक लिख देंगे, टू टेक लाइट फूड, हो गया। चलो अगला देखें, the teacher said to me do your work. तो यह भी क्या है? इंपरेटिव सेंटेंस है, क्रिया की प्रथम फॉर्म से, यानी तुम्हारा काम करो, तुम्हारा कार्य करो, क्रिया की प्रथम फॉर्म से वाक्य आरंभ हो रहा है। तो अब इसमें क्या है? The teacher said to me, मान लीजिए आपके समझ में नहीं आया, वैसे तो क्या है डू योर वर्क, अध्यापक क्या करता है? ऑर्डर देता है, आदेश देता है, तो कर देंगे द टीचर ऑर्डर्ड। अगर फिर भी आपके समझ नहीं आया तो क्या कर देंगे? आस्कड भी कर सकते हैं। तो देखिए मैं आस्कड कर रहा हूं, द टीचर सेड को आस्कड में, और अगर आपके बात समझ में आ गई है, ये आदेश है, तो ऑर्डर्ड में हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सेड है ऑर्डर्ड में, सेड मी। अब क्यों कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो फर्स्ट फॉर्म वाक्य आर में तो टू से कंजक्शन कर देंगे। अब देखो यूअर, यूअर किसके अनुसार बदलेगा? क्रम के अनुसार। तो इसकी फॉर्म है, ये दूसरा पर्सन है, इसकी फॉर्म भी दूसरी है, तो इसकी दूसरी फॉर्म आई पहली होती है और माई दूसरी, तो यहां होगा माई वॉक। अब देखिए अगला, he said, he said do not play on the road, यानी ये do not play, RS में अगर डू नॉट दिया हुआ हो तो सेड को हमें फॉरवर्ड में बदलना होगा। किसमें बदलना होगा? फॉरवर्ड में। तो कर देंगे ही सेड को फॉर फॉरवर्ड, ही फॉरवर्ड। अब क्या करेंगे? टू से जोड़ेंगे और इसको हटा देंगे, क्योंकि फॉरवर्ड का होता है मना करना, तो ही फॉरवर्ड हो गया। टू से जो टू प्ले ऑन द, देखिए the for he forbade to play on the road. अगर आरएस में डू नॉट दिया हो तो सेड को किसमें बदल देंगे? फॉरवर्ड में बदल देंगे। और इंपरेटिव सेंटेंस होने के नाते कंजक्शन का प्रयोग टू का कर दिया और टू के बाद में हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है और शेष वाक्य जो का तो लिख देंगे। अगर कोई प्रोनाउन वगैरह हो तो उसको चेंज कर देंगे और कोई बदलाव नहीं होगा। जैसे अगला देखिए, the stranger, the stranger said to me, यहां पर क्या आएगा, said, the stranger said to me please tell me the way. तो अगर आर एस में प्लीज या काइंडली दिया हुआ हो तो सैड को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे, सैड को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे। देखिए द स्ट्रेंजर, सैड को किसमें बदलेंगे, रिक्वेस्टेड में, रिक्वेस्टेड। अगर भाव समझ नहीं आया तो आस्कड में बदल सकते हैं। The stranger requested me, please kindly को हटा देंगे क्योंकि रिक्वेस्टेड हो गया, यहां क्या हो गया, रिक्वेस्टेड हो गया, तो प्लीज को हटा देंगे और टू कंजक्शन लगा के टेल। अब मी, मी क्या आएगा, स्ट्रेंजर के अनुसार बदलेंगे यानी कर्ता के अनुसार बदलेंगे। तो इसकी फॉर्म यह है, ये व्यक्ति तो पहला है लेकिन फॉर्म इसकी तीसरी है, तो स्ट्रेंजर की भी हम तीसरी लगाएंगे। तो अजनबी की तीसरी फॉर्म ही, his, him, tell him the way. तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों आज हमने क्या है, इफ का और टू का भी सीखा है, और एक जो आर, आर, आर एस में नाउन दिया हुआ हो, प्रारंभ में दिया हुआ हो और आखिरी में वाक्य में दिया हुआ हो, वो भी बात हमने सीखी। आखिरी तक आप इस वीडियो में बने रहे, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको और वीडियो डाल सकें। थैंक्स।